नमस्कार, स्वागत है आपका बिहार के चौसर में और मैं हूँ आपके साथ आत्मजार बीते लोग सभाद चुनाव में फिल्म स्टाइल में बाहु बली अनन सिंग की एंट्री हुई जेल से बाहर आने के बाद अनन सिंग बिहार के सियासत में चर्चा का केंदर बन गए हलाकी वे सियासी रण में तो नहीं उतरे लेकिन उनकी राजनितिक धमक साफ तोर पर महसूस की जारी थी मुंगेर लोग सबस चुनाव के ठीक पहले जेल से बाहर आकर उन्होंने इस चुनाव को बेहत दिल्चस्प बना दिया जिहां यहां दो बाहु बलीों की वज़ज़ से सियासी गुणागडी पहले से ही काफी दिल्चस्प था जन्तादल यूनाइटेड यानी की जग्यों ने ललन सिंग को चुनावी मलदान में उतारा था तो वहीं दूसरी और राजुद ने बाहु बली असोक महतो की पतनी अनिता देवी को अपना उमिद्वार बनाया दोनों के पीछ की लड़ाई जो है काटे की मानी जारी थी लेकिन अनन सिंग के जेल से बाहर आने के बाद से मुंगेर की लड़ाई अनन सिंग बनाम विपक्ष लगने लगी थी अनन सिंग के बाहर आने से बिहार में सियासी खलबली मच गई इस खलबली के पीछे वज़ा भी थी दरसल जेल से निकलते ही अनन सिंग ने मीडिया के साथ बाचीत करी और उसमें उन्होंने कहा था कि ललन सिंग को 4 लाख वोट से जिताना है हलाकि उसके बाद कई बार उन्होंने यह भी कहा कि मैं ना तो लालू यादों के साथ हूँ ना नितीश कुमार के और रही बात ललन सिंग की तो ललन सिंग अपने बलबूते चुनाव जीत जाएंगे वही अनन सिंग के जेल से बाहर आने को लेकर के राजनितिक वसलेशक का मारना था कि ललन सिंग और अनन सिंग में गहरे रिस्ते हैं दोनों एक दूसरे को राजनिती में मदद करते हैं ऐसे में अनन सिंग ललन सिंग के लिए संकट मोशन की भूमिका निभा सकते हैं लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, जब मुंगेर लोगसभा की चुनावी पड़िनाम सामने आए, तो ललन सिंग मुकामा से ही हार गये। जहां से अनन सिंग पूर्व विधायक थे, वैसे तो ललन सिंग न इस सीट से 8870 वोटों से जीत दर्ज की, लेकिन मुकामा विधान सभा में वह अनिता देवी से हार गये। इस विधान सभा में ललन सिंग को 68,448 वोट मिले, तो वहीं अनिता देवी को 79,563 वोट मिले। पूरा का पूरा पायदा असोक महतो की पत्नी यानिकी अनिता देवी कुमला। और जहां अनिता देवी ने 79,530 वोट लाएं वहीं ललन सिंग को 68,448 वोट मिले। वैसे यह पहली दफा नहीं था जब अनन सिंग ललन सिंग को लेकर महनत कर रहे हैं और वह असफल हो गए हैं। इससे पहले भी 2014 के लोगसबद चुनाव में ललन सिंग को अनन सिंग ने अपना समर्थन दिया और कहा था कि अगर ललन सिंग हार गए तो वह सन्यास ले लेंगे। और उस वक्त थो ललन सिंग मुंगेर से चुनाव ही हार गय थे तब अनन सिंग ने ना तो सन्यास लिया ना ही कुछ किया। आपचल टीवी बियार ठैन्यवाद